Good evening to all of you. Hello everyone, welcome to Countryside HP exam. Third video आज हमारी हिमाचल प्रदेश जियोग्राफी के ऊपर। Himachal Pradesh public service commission के द्वारा जो न्यू पैटर्न आप लोगों का फॉलो किया जा रहा है उसी के रिगार्डिंग हम इसमें बात करेंगे। इंपॉर्टेंट रहेगी अगर आप लोग HPAS का एग्जाम दे रहे हैं, एलाइट, नायब तहसीलदार या कोई भी एग्जाम है। इसके अलावा TGT commission, JBT commission, sub inspector, panchayat secretary और पटवारी और हिमाचल प्रदेश का कोई भी एग्जाम अगर आप लोगों का है तो वो सारे के सारे क्वेश्चन आप लोगों के इसमें कंप्लीट होंगे। आज का जो टॉपिक रहेगा वो दर्रे का रहेगा। दर्रे जितने भी आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं और जो भी बुक आप लोग फॉलो करते हैं, एक ही वीडियो में मैंने कोशिश की है कि ये सारे के सारे दर्रे आप लोगों के कंप्लीट हो जाएं, बट दो या तीन क्वेश्चन आप लोगों के और बनेंगे अभी, वो नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। आप लोगों को पता है ये रिटर्न सोर्सेज जो आप लोगों को प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं उनका नाम है प्रदीप के जिक्टा। मैं यहाँ पे आप लोगों को सिर्फ क्वेश्चन समझाता हूँ और उसके बाद क्वेश्चन एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। स्टार्ट करेंगे आज की क्लास। और इसके अलावा मेरे नए बैच स्टार्ट हुए हैं आज, जिसमें TGT, JBT, SI, panchayat secretary और क्लर्क प्लस आप लोगों का पटवारी का नया बैच स्टार्ट हो चुका है। जो भी स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहता है प्लीज़ मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करना eight three five zero nine four seven one seven one. ये हमारे अलग से पेड बैच रहते हैं। स्टार्ट करेंगे आज की क्लास। तो लगभग आप लोगों ने एक चीज़ ध्यान रखनी है, जितने भी मैं क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा इसमें दर्रे के आप लोगों के लगभग सत्तर से अस्सी क्वेश्चन बनते हैं। अगर आप लोग इनको एग्जैक्ट काउंट करोगे तो ये अगर हम वन लाइनियर क्वेश्चन बनाएं तो सेवेंटी प्लस क्वेश्चन आप लोगों के होंगे, जो सिर्फ आप लोगों के एक ही वीडियो में कंप्लीट होंगे। तो यहाँ पे आप लोगों का जो पहला क्वेश्चन है, मैंने क्या कहा था, जब भी आप लोगों को ऑप्शनल क्वेश्चन ज्यादा देखने को मिलेंगे एग्जाम में, उसमें आप लोगों ने दो चीजों के ऊपर ध्यान देना है अगर आप लोगों ने क्वेश्चन को ठीक रखना है। सबसे पहले आप लोगों ने ये चीज ध्यान रखनी है जो क्वेश्चन आप लोगों के सामने लिखा गया है और उसके बाद आपको क्वेश्चन क्या पूछा गया है, किस चीज के बारे में पूछा गया है और क्या पूछा गया है, क्या यहाँ पे आप लोगों को स्टेटमेंट ट्रू पूछी गई है या फॉल्स पूछी गई है, इसके ऊपर ध्यान रखें। तो हिमाचल प्रदेश से संबंधित निम्नलिखित कथनों के ऊपर आप लोगों ने विचार करना है। तो क्या-क्या विचार करना है, सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों का है और ये देखना है कि कौन सा कथन आप लोगों का इनमें से सत्य है, ठीक है। तो हमें सिर्फ ट्रू स्टेटमेंट के ऊपर फोकस करना है, जो फॉल्स स्टेटमेंट होगी उसको काउंट नहीं करना है। हिमाचल प्रदेश की उत्तराखंड तथा पूरब में तिब्बत के साथ लगती हुई सीमा की जो लंबाई है वो कितनी है आप लोगों की, वो आप लोगों की ग्यारह सौ सत्तर किलोमीटर है।
पहला क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जाएगा कि हिमाचल प्रदेश की उत्तराखंड के साथ लगती हुई लंबाई कितनी है। सेकंड पूछा जाएगा कि तिब्बत के पूरब में हिमाचल प्रदेश के साथ जो सीमा टच होती है, बाउंड्री टच होती है, उसकी कितनी लंबाई है। तो ये दोनों ध्यान आप लोगों ने रखना, तो दोनों को मिलाकर 1170 किलोमीटर है। ये स्टेटमेंट आप लोगों की बिल्कुल ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, अगर आप लोगों ने कभी अपनी लाइफ में हिमालय पढ़ा है तो आप लोगों के माइंड में ये चीज जरूर आनी चाहिए कि हिमालय क्षेत्र जो आप लोगों का है वो हिमाचल प्रदेश में इसका कितना भाग है। ये क्वेश्चन स्टैटिक का है, काफी अच्छा क्वेश्चन है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आना चाहिए आपको। लगभग 10.54% हिमाचल प्रदेश में हिमालय क्षेत्र पड़ता है ऑल ओवर में। हिमालय की अधिकतम लंबाई चंबा के उत्तर पश्चिम कोने से लेकर किन्नौर के दक्षिण पूर्वी किनारे तक लगभग 355 किलोमीटर है। ये भी बात बिल्कुल सही है, तो ये ध्यान रखना, पहले तीन ऑप्शन ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो हिमाचल की अधिकतम चौड़ाई कांगड़ा के दक्षिणी पश्चिमी कोने से ऊना के उत्तर पूर्वी कोने तक लगभग 270 किलोमीटर है। तो ये बिल्कुल गलत है आप लोगों की स्टेटमेंट। यहां तक स्टेटमेंट आप लोगों की बिल्कुल सही है कि हिमाचल की अधिकतम चौड़ाई कहां से है, कांगड़ा के दक्षिणी पश्चिमी कोने से। बट यहाँ पे आप लोगों ने याद रखना है ऊना यहाँ नहीं आएगा, यहाँ पे आप लोगों का किन्नौर आएगा। यहाँ पे क्या होगा ऑप्शन, किन्नौर। और किन्नौर के उत्तरी पूर्वी कोने में इसकी जो आप लोगों की लंबाई मानी गई है वो 270 किलोमीटर की है। तो राइट आंसर आप लोगों का बनेगा यहाँ पे 1, 2 और 3 स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। फोर्थ स्टेटमेंट आप लोगों की गलत है क्योंकि फोर्थ स्टेटमेंट में वहां पे ऊना लिखा गया था, यहाँ पे ऊना डिस्ट्रिक्ट की बात नहीं होगी, यहाँ पे किन्नौर की बात होगी, क्योंकि हिमाचल की जो अधिकतम चौड़ाई कांगड़ा के दक्षिणी पश्चिमी कोने से किन्नौर के उत्तर पूर्वी कोने में लगभग आप लोगों की 270 किलोमीटर तक की चौड़ाई है। तो ये आप लोगों ने ध्यान रखना है, ऐसे क्वेश्चन आप लोगों का बनेगा। तो एक ही आप लोगों के चार क्वेश्चन में लगभग पांच छह छह क्वेश्चन बनते हैं अगर आप लोग इनको वन लाइन ईयर में बनाएं। तो इस चीज का ध्यान रखें कि आप लोगों के क्वेश्चन में यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा कोशिश करता हूँ कवर करने की। सेकंड क्वेश्चन आप लोगों ने यहाँ पे विचार करना है और उसमें हमें स्टेटमेंट जो इस बार देखनी है वो सत्य नहीं देखनी है, असत्य स्टेटमेंट देखनी है, फॉल्स स्टेटमेंट के ऊपर फोकस करना है और जो आप लोगों की ट्रू स्टेटमेंट होगी उसको स्किप करना है। सबसे पहले यहाँ पे जो बात की गई है वो ये की गई है, शिवालिक या लघु हिमालय का पुराना नाम मैनाक पर्वत था, बिल्कुल सही है। इसकी समुद्र तक मुख्य ऊंचाई 3050 मीटर से 4570 मीटर तक जाती है। तो ध्यान रखें आप लोग, यहाँ पे जो क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया है वो ये पूछा गया है कि शिवालिक या लघु हिमालय का पुराना नाम मैनाक पर्वत था, ये बिल्कुल बात सही है। बट यहाँ पे जो इसकी ऊंचाई बताई गई है वो बिल्कुल गलत है। यहाँ पे आप लोगों ने ध्यान रखना है कि इसकी जो ऊंचाई पड़ती है वो आपकी 350 मीटर से लेकर 1500 मीटर के बीच में है, 4570 मीटर नहीं है। तो ये स्टेटमेंट तब ठीक होती अगर यहाँ पे ये होता। तो पहला ऑप्शन जो हमें असत्य ढूंढना है, तो हमें याद रखना है कि जो फर्स्ट स्टेटमेंट है ये बिल्कुल गलत है। तो हमारा ऑप्शन जो होगा या तो फर्स्ट होगा या थर्ड होगा या फोर्थ होगा। सेकंड स्टेटमेंट हमारी गलत हो जाएगी यहाँ पे, ये ऑप्शन में नहीं होगी। नेक्स्ट यहाँ पे जो बात की गई है कि शिवालिक हिमालय के प्रसिद्ध स्थल पोंटा घाटी, जोगिंदर नगर, कस्बा, कांगड़ा, नूरपुर, देहरा, डलहौजी है। ये बात आप लोगों ने ध्यान रखनी है, ये बात ठीक है। शिवालिक हिमालय के छोटे छोटे नालों को स्थानीय भाषा में दोआब कहते हैं। दोआब आप लोगों ने अभी मेरी हिस्ट्री की क्लास जब मैंने आप लोगों को इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ाई थी तो दोआब मैंने आप लोगों को बताया था कि जो दो नदियां होती हैं उनके बीच का जो स्थान होता है वो आप लोगों का दोआब होता है, स्थल जो होता है आप लोगों का। तो यहाँ पे आप लोगों ने याद रखना है शिवालिक हिमालय में छोटे छोटे जो नाले होते हैं उनको स्थानीय भाषा में चो कहा जाता है, दोआब नहीं कहा जाता है। तो थर्ड स्टेटमेंट भी आप लोगों की गलत है, तो ये राइट आंसर के अंतर्गत आएगी। और शिवालिक हिमालय का खंड रावी नदी से यमुना नदी तक फैला है, ये बात आप लोगों की ठीक है। तो यहाँ पे ट्रू स्टेटमेंट आप लोगों की कौन सी है, वन सॉरी फॉल्स स्टेटमेंट आप लोगों की वन और थ्री होगी, या वन और आप लोगों की थ्री होगी यहाँ पे जो स्टेटमेंट आप लोगों की होगी। तो याद रखें आप लोग यहाँ पे जो आप लोगों का क्वेश्चन बनेगा वो ये वाला बनेगा, ठीक है जी। तो ध्यान रखें। तो फाइनली जो आंसर आप लोगों को मैंने बताया है कि फर्स्ट इसका गलत रहेगा क्योंकि 350 से 1500 मीटर है, एंड सेकंड is Shivalik में जो छोटे छोटे नाले होते हैं उनको स्थानीय भाषा में चो कहा जाता है, ना कि दोआब। दोआब वर्ड कहाँ यूज किया था हमने वो पता है। बाकी जो इसमें स्टेटमेंट आप लोगों को सेकंड दी गई है और आप लोगों को जो फोर्थ है ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। जो गलत स्टेटमेंट है उसमें क्या करेक्ट होना था वो मैंने आप लोगों को करेक्ट करवा दिया, तो इसका ध्यान रखना। राइट आंसर आप लोगों का जो होगा वो सी होगा, बाकी जितने भी हैं वो सारे गलत हैं। आगे की अगर अगर हम बात कर रहे हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि मध्य हिमालय की धौलाधार तथा पीर पंजाल श्रृंखला से संबंधित कथनों पे विचार करना है और हमें ये चीज चेक करनी है कि जो धौलाधार जो आपका है और पीर पंजाल जो श्रृंखला है इसमें कौन-कौन से कथन जो हमारे हैं वो बिल्कुल सत्य हैं। तो असत्य कथन जो हमारे होंगे वो क्या हो जाएंगे, कट हो जाएंगे। तो यहाँ से हम बात करें पीर पंजाल मध्य हिमालय की सबसे लंबी श्रृंखला है, ये बात सही है, जो एक ओर चिनाब की ओर और दूसरी ओर रावी तथा ब्यास नदी के जलधाराओं के बीच में बंटवारे का काम करती है। देखो पहला क्वेश्चन आप लोगों का बनेगा कि पीर पंजाल किसकी सबसे लंबी श्रृंखला है, तो पहला क्वेश्चन आपने आंसर देना है मध्य हिमालय की।
सेकंड क्वेश्चन आप लोगों को आएगा कि चिनाब और रावी तथा ब्यास नदी के जलधाराओं के बीच में बंटवारे का काम किसके द्वारा होता है? पीर पंजाल के द्वारा। तो दो क्वेश्चन आप लोगों के यहाँ से बन गए। तो ये राइट स्टेटमेंट आप लोगों की यहाँ पे है, ये बिल्कुल सही लिखा गया है, पहली स्टेटमेंट आप लोगों की ठीक है। आगे क्वेश्चन है कि पीर पंजाल श्रृंखला का एक बड़ा भूभाग लाहौल के दक्षिण में बर्फ रेखा से ऊपर उठ जाता है। ये बात भी आप लोगों की सही है कि पीर पंजाल का एक बहुत बड़ा एरिया होता है या भूभाग होता है जो लाहौल के दक्षिण में बर्फ रे-, बर्फ रेखा जो इनकी बनी होती है उससे भी ऊपर उठ जाता है। ये बात आप लोगों ने ध्यान रखनी है, ये बात आप लोगों की करेक्ट है। धौलाधार श्रृंखला के समुद्र तल से जो ऊंचाई है वो 3050 मीटर से 4570 मीटर है। ये वाली भी जो इंफॉर्मेशन है वो भी करेक्ट है। पीर पंजाल श्रृंखला की समुद्र तल से ऊंचाई, यहाँ पे पीर पंजाल लिखा है, धौलाधार ऊपर मैंने बता दिया, तो पीर पंजाल के समुद्र तल से जो ऊंचाई है वो कितनी है? 3960 मीटर से लेकर पांच हजार चार, पांच हजार चार सौ सत्तर मीटर नहीं है। ये वाला देखिए, अगर यहाँ पे लिखा होता है तब तो ये राइट स्टेटमेंट होनी थी, बट यहाँ लिखा है नहीं है। बट अगर हम समझें तो एग्जैक्ट रूप में ये बात बिल्कुल सही है कि पीर पंजाल श्रृंखला की जो समुद्र तल से ऊंचाई है वो 3960 से लेकर 5470 मीटर है। तो हमें जो स्टेटमेंट बिल्कुल सही मिली, एक फर्स्ट मिली, सेकंड मिली, थर्ड मिली, फोर्थ स्टेटमेंट गलत है। तो राइट आंसर आप लोगों का 1 2 एंड 3 होगा। तो 1 2 3 राइट आंसर है। आगे अगर हम बात करें, यहाँ पे बृहद हिमालय की बात की जा रही है। बृहद हिमालय में हमें ये चेक करना है कि कौन-कौन सी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। तो बृहद हिमालय की बात की गई है कि बृहद हिमालय श्रृंखला हिमाचल की पूर्वी सीमा के साथ लगती है। क्या ये बात बिल्कुल सही है? तो ये हमें पता है कि बृहद हिमालय जो हमारा है वो हिमाचल की जो पूर्वी सीमा जितनी भी आप लोगों की है उन्हीं के साथ चलती है। राइट स्टेटमेंट है। इस क्षेत्र का जो मौसम है तथा मिट्टी है वो सूखे फलों तथा फसलों के लिए बिल्कुल उपयोगी है। राइट स्टेटमेंट आप लोगों की आती है। इसके बाद सांच दर्रा, चिन्नी दर्रा, छुबिया दर्रा, कुकटी दर्रा, कुंजुम दर्रा इस श्रृंखला में पाए जाते हैं। ये बात भी बिल्कुल सही है। सुप्रसिद्ध जांस्कर श्रृंखला स्पीति, किन्नौर और कश्मीर को पूर्वी चीन से अलग करती है। ये बात बिल्कुल गलत है। तो आपने याद रखना है कि जो जांस्कर श्रृंखला है वो स्पीति, किन्नौर और कश्मीर को पूर्वी चीन से नहीं बल्कि तिब्बत से अलग करती है। तो ये क्वेश्चन देख लीजिए, बन गए आप लोगों के यहाँ से भी। तो राइट स्टेटमेंट हमें कौन-कौन सी मिली? First, second and third. तो राइट स्टेटमेंट आप लोगों की सी होगी। बाकी जो फोर्थ स्टेटमेंट है वो पूर्वी चीन नहीं आएगा, तिब्बत आएगा। तो इसको आप लोगों ने अपने पास नोट डाउन करना है, तिब्बत राइट आंसर बनेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, Himachal Pradesh के दर्रे के बारे में कौन सा सत कथन असत्य है या कौन सा कथन सही नहीं है? स्थानीय भाषा में जो दर्रे आप लोगों के होते हैं इनको क्या कहा जाता है? स्थानीय भाषा में दर्रों को जोत और गल्लू कहते हैं। ये बात बिल्कुल सही है आप लोगों की, तो ये ध्यान रखना आप लोगों ने, राइट आंसर जो आप लोगों का होगा वो आप लोगों का ये रहेगा। ओके, तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो आप लोगों की है वो बिल्कुल करेक्ट है कि स्थानीय भाषा में जो हमारे दर्रे होते हैं इनको जोत कहा जाता है या इनको गल्लू कहा जाता है। प्राचीन काल में इन दर्रों से घोड़ों व खच्चरों द्वारा व्यापार होता रहे है, बिल्कुल बात सही है, क्योंकि प्राचीन काल में जितने भी हमारे दर्रे थे वहां पे अगर आप लोग ट्रेड कर रहे हो तो ट्रेड करने के लिए या तो घोड़ों का प्रयोग होता था व्यापार, या तो होता था खच्चरों का। आगे अगर हम बात करें, यहाँ पे जो बात की जा रही है हमता दर्रा की, हमता दर्रा और चंद्रखेरनी दर्रा जिला किन्नौर में स्थित है, ये बात बिल्कुल गलत है। तो हमेशा याद रखना जो आप लोगों का हमता दर्रा है ये पड़ता है कुल्लू और लाहौल में, ठीक है, ध्यान रखें। जो आपका हमता दर्रा है ये पड़ता है आपका कुल्लू में और आपका लाहौल में। तो ये दोनों स्टेटमेंट में से कोई भी आंसर आप लोगों को आ सकता है। सॉरी, कुल्लू में और लाहौल मत लिखना क्योंकि यहाँ कंफ्यूजन है। यहाँ लिखो आप स्पीति, कुल्लू और स्पीति में पड़ता है, लाहौल नहीं आएगा क्योंकि ऑप्शन में आपको लाहौल, एक जगह लाहौल स्पीति आएगा और एक जगह लाहौल आएगा, एक जगह स्पीति आएगा। तो ये मत सोचना कि स्पीति में जो पड़ता है वो लाहौल में भी पड़ेगा। तो कुल्लू और स्पीति आप लोगों ने याद रखना है। जो हमता दर्रा है वो हमारा कुल्लू और स्पीति में पड़ता है। और इसके अलावा जो इन्होंने सेकंड नंबर पे लिखा है जो हमारा चंद्रखेरनी है, चंद्रखेरनी आप लोगों का जो पड़ता है वो कुल्लू में पड़ता है। तो ये स्टेटमेंट आप लोगों की गलत हो जाएगी, तो ये ध्यान रखें। हिमाचल के दर्रे शीत ऋतु में खुले रहते हैं, तो आपको पता है कि हिमाचल प्रदेश में जब शीत ऋतु आती है तो जितने भी हमारे दर्रे हैं वो बंद रहते हैं और अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक बंद हो जाते हैं। तो अक्ट-, अक-, अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक आप लोगों के क्या होते हैं, ओपन रहते हैं। स्टेटमेंट यहाँ पे जो आप लोगों की गलत मुझे लग रही है और जो आप लोगों की स्टेटमेंट गलत है वो आप लोगों की थ्री एंड फोर है, और जो मैंने इसमें स्टेटमेंट में करेक्ट कराया उसको ध्यान रखना। हमता दर्रा कुल्लू और स्पीति, चंद्रखेरनी दर्रा जो आप लोगों का है वो कुल्लू में पड़ता है। हिमाचल प्रदेश के दर्रे हैं जो वो आप लोगों के ग्रीष्म ऋतु में क्या होते हैं और बरसात के ऋतु में खुले होते हैं, और अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक जो आप लोगों के हैं वो क्या हो जाते हैं, खुल जाते हैं, ठीक है। तो शीत ऋतु में ये बंद हो जाते हैं, तो दूसरी ऋतु में ये आप लोगों के खुल जाते हैं, तो इनको ध्यान रखें। थ्री एंड फोर इसका गलत होगा ऑप्शन, राइट आंसर आप लोगों का ए आएगा। आगे अगर हम बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों ने एक चीज ध्यान रखनी है कि असत्य बातें देखनी है। यहाँ पे बहुत सारे दर्रे हैं, उनके साथ आप लोगों को उनकी ऊंचाई भी बता रखी है, तो ये कहाँ कहाँ स्थित है वो भी बात करेंगे। खोड़ी दर्रा जो आप लोगों का है इसकी ऊंचाई कितनी है, तीन हजार एक सौ पचास मीटर। जालसू की जो तीन हजार चार सौ पचास मीटर, बालेणी जो तीन हजार सात सौ तीस, बाढ़ दर्रा बाट दर्रा 3870, तोड़ा दर्रा 4360, तेलंग दर्रा 4600, भीम घसुतरी जोत कांगड़ा तथा चंबा में स्थित है। ये क्वेश्चन ध्यान रखें, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सत्य की बात की गई है या असत्य की बात की गई है, वो चीज आप लोगों ने ध्यान रखनी है। तो ये वाली जो स्टेटमेंट आपके सामने है ये बिल्कुल सत्य है, इसमें असत्यता कुछ भी नहीं है। तो राइट आंसर आपने याद रखना, अपने पास नोट डाउन कर लेना इनकी एग्जैक्ट जो मीटर में ऊंचाई है और कौन सी जगह में पड़ते हैं। रोहतांग दर्रे तक में पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति विलियम मूरक्राफ्ट थे, बिल्कुल बात सही है, जो 3978 या 3798 मीटर की ऊंचाई पर कुल्लू लाहौल में स्थित है। तो ये बात भी बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे एक चीज आप लोगों ने नोट डाउन करनी है, यहाँ पे जो मैंने दो यहाँ पे वैल्यूज लिखी हैं मीटर में, 3978 और 3798। देखो अगर आप लोग जगमोहन बलोखड़ा या मियाँ गोवर्धन सिंह की बात करेंगे तो उन्होंने अपनी बुक में जो लिखा है वो 3978 लिखा है। तो आप लोगों के लिए एग्जैक्ट जो आंसर होगा वो ये होगा, ठीक है। आकाश की बुक अगर आप लोग फॉलो करते हो तो आकाश की बुक में 3798 लिखा है। तो ये चीज़ आप लोगों को समझ आ रही है। जो आप लोगों का कंटेंट उठाया है वो इससे लिया है, बट जब टाइपिंग इसकी की है तो उन्होंने सेवन नाइन में थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है उनसे, ठीक है। तो आकाश वाली को आप लोग करेक्ट नहीं मान सकते, क्योंकि कल को अगर मान लीजिए आपका ऑप्शन 3798 लेकर आप HPPSC में पहुंच जाते हैं कि आकाश की बुक में ये है, बट आपको वो ये बात कहेंगे ऑथेंटिक सोर्स अपना बताइए, तो ऑथेंटिक सोर्स आप लोगों का जो होगा वो जगमोहन बलोखड़ा होगा या मियाँ गोवर्धन सिंह होंगे। तो याद रखें रोहतांग दर्रे पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति विलियम मूरक्राफ्ट थे। और यहाँ पे जो आकाश की बुक में आप लोगों की मिस्टेक हुई है, शायद ये टाइपिंग मिस्टेक हुई है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और इसकी ऊंचाई मैंने आप लोगों को बता दी और कुल्लू लाहौल में स्थित है। रोहतांग का अर्थ है लाशों का ढेर, बिल्कुल बात सही है। और इसका जो प्राचीन नाम था वो था भृगु तुंग, बसोधन या सोदन दर्रा, ठीक है, बसोधन दर्रा या सोदन दर्रा कुछ भी आ जाए तो इसकी जो ऊंचाई है वो आप लोगों की कितनी है, 2400 मीटर, और चंबा भटियात में स्थित है। चारों स्टेटमेंट आप लोगों की बिल्कुल करेक्ट है, तो ये ध्यान रखें। तो असत्य हमने ढूंढना था, असत्य हमें मिला नहीं है, डी आप लोगों का राइट आंसर होगा, तो ये ध्यान रखें। और बाकी जो मैंने आपको बीच की बात बताई वो भी ध्यान आप लोगों ने रखना है। हिमाचल प्रदेश के दर्रों से संबंधित फिर से विचार करें, बट इसमें इस बार फिर से आपने देखना है कि कौन सी स्टेटमेंट आप लोगों की इसमें असत्य है। तो कौन सी स्टेटमेंट आप लोगों की असत्य है? सबसे पहले अगर हम बात करें, यहाँ पे दुलची दर्रा दे रखा है 2788 मीटर, पजानंद, गल्लू, लाहौल तथा कुल्लू में स्थित है, ठीक है। तो आप लोगों को इस चीज का पता है कि जो दुलची दर्रा है उसकी ऊंचाई तो ठीक है, तथा पजानंद गल-, गुल्लू जो आप लोगों का है ये आप लोगों के मंडी और कुल्लू में स्थित है, ठीक है। कहाँ स्थित है? लाहौल में नहीं है, लाहौल की जगह यहाँ पे मंडी आएगा। ये राइट आंसर आप लोगों का रहेगा। तो पहली स्टेटमेंट आप लोगों की गलत हुई, तो ये आप लोगों ने ध्यान रखना, पहला ऑप्शन ठीक होगा आप लोगों के लिए।
बड़ा लछाला जो आप लोगों का है, और इसके अलावा इसकी जो ऊंचाई है वो 4890 है, और छाबिया दर्रा 4934 पांगीधार लाहौल भरमौर में पड़ता है। तो ये क्या आप लोगों की स्टेटमेंट ठीक है? तो ये हमें पता है कि जो हमारा बड़ा लछाला और छाबिया दर्रा है ये पांगीधार और लाहौल भरमौर में स्थित है, राइट स्टेटमेंट है। चंद्रखेरनी गल्लू जो आपका है उसकी ऊंचाई तीन सौ, तीन हजार छह सौ मीटर तथा तैंती गल्लू तीन हजार छह सौ मीटर कुल्लू में स्थित है। तो ये स्टेटमेंट क्या आपकी सही है? ये बिल्कुल सही है, क्योंकि चंद्रखेरनी गल्लू जो आप लोगों का है ये 3600 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और तैंती गल्लू भी आप लोगों का 3600 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में पड़ते हैं। पादरी दर्रा जो आप लोगों का है इसकी ऊंचाई 3050 मीटर, चंबा को पाकिस्तान से जोड़ता है। तो ये ध्यान रखें, पादरी दर्रा जो है आप लोगों का ये चंबा को पाकिस्तान से नहीं जोड़ता है, ये चंबा को जम्मू से जोड़ता है। तो स्टेटमेंट जो हमारी गलत है वो फर्स्ट है और फोर्थ है। तो राइट आंसर आप लोगों का फर्स्ट एंड फोर होगा। मैंने आप लोगों को बता दिया कि दुलची और पजानंद गल्लू जो है वो मंडी और कुल्लू में पड़ते हैं और पादरी दर्रा पाकिस्तान को नहीं जम्मू को जोड़ता है। इसको भी आप लोगों ने थोड़ा सा करेक्ट करना है, ये राइट आंसर आप लोगों का होगा। आगे अगर हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें स्टेटमेंट दी गई है दो, जिसमें सूची वन और सूची टू है, जिसमें हमें ये देखना है कि कौन सी स्टेटमेंट किसके साथ मैच करती है। जलोड़ी दर्रा कुल्लू में पड़ता है, पर हमें पता है कि जो जलोड़ी दर्रा हमारा है ये जो पड़ता है वो पड़ता है हमारा कुल्लू के आंतरिक और बाहरी सिराज में। तो फर्स्ट स्टेटमेंट डी के साथ मैच करेगी। सेकंड स्टेटमेंट जो हमारी है वो खोड़ी दर्रे की है। खोड़ी दर्रा आप लोगों का कहाँ पड़ता है? खोड़ी दर्रा हमने चंबा और कुल्लू कांगड़ा में पड़ता है। रसोल जोत हमारी कुल्लू में पड़ती है। खैरी गल्लू आप लोगों का कुल्लू में पड़ता है। तो ये स्टेटमेंट आप लोगों की होगी। ऑप्शन यहाँ पे अगर दो आप लोगों को देखने को मिलते, जैसे अगर मान लो ये भी नहीं होता, first D, two C, three A और फोर बी, ये भी होता तब भी राइट, क्योंकि कुल्लू और कुल्लू आपस में मैच कर रहे हैं तो हम इनको आगे पीछे कर सकते हैं। स्टेटमेंट आप लोगों की राइट ए रहेगी, तो स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग हमारा जो आंसर आएगा वो फर्स्ट आएगा। ठीक है, तो ये ध्यान रखना, इनको याद रखना, लोकेशन इंपॉर्टेंट है। कौन सा कथन इनमें से सत्य है? रांछा दर्रा चौतालीस सौ मीटर, शिपकल शिपकिला दर्रा पैंतालीस सौ, कुंजुम दर्रा पैंतालीस सौ बीस, टेम्पोला अड़तालीस सौ नब्बे तथा ललूनी जोत लाहौल स्पीति में स्थित है। तो सबसे पहले हमें इस चीज को ध्यान रखना है कि इसमें राइट स्टेटमेंट ढूंढनी है। पहली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इनकी जितनी भी ऊंचाई बताई है और ये जो बताया है किस लोकेशन में है बिल्कुल करेक्ट है।
गड्डू जोत 3730 मीटर कुल्लू में स्थित है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है ये। और इसके अलावा सारी गलू 3840 मीटर तथा भोरियांग दर्रा 4140 मीटर कुल्लू कांगड़ा में स्थित है। ये भी स्टेटमेंट आप लोगों की बिल्कुल करेक्ट है। हामटा दर्रा 4270 मीटर पीर पंजाल कुल्लू स्पीति में स्थित है। तो ये चारों के चारों जो स्टेटमेंट है हमारी बिल्कुल करेक्ट है। राइट आंसर आप लोगों का यहाँ पे डी बनेगा, तो डी के साथ आपका ऑप्शन जाएगा। शिंगूर दर्रा 4310, इंद्राहार दर्रा 4320 तथा निकाड़ा 4750 किन जिलों में स्थित है? तो हमें पता है शिंगूर, इंद्राहार और निकाड़ा दर्रा जो हमारा है ये कांगड़ा और भरमौर में स्थित है। तो कांगड़ा और भरमौर आप लोगों का राइट आंसर यहाँ पे आएगा। सांच दर्रा 4395 मीटर, दराटी दर्रा 4720 मीटर कहाँ पे स्थित है? तो ये आप लोगों ने स्टेटमेंट को याद रखना है कि जो हमारा सांच है और जो हमारा दराटी दर्रा है ये हमारा पड़ता है चंबा और पांगी में। ठीक है जी, चंबा और पांगी में। इस चीज का थोड़ा सा आप लोगों ने कुछ चीजों को ध्यान रखना है। यहाँ पे मैंने जैसे बोला ना सांच दर्रा तथा दराटी दर्रा कहाँ हो, अगर ऑप्शन चंबा पांगी होगा तो राइट आंसर चंबा पांगी होगा। और इनकी स्टेटमेंट याद रखना कुछ। देखो हमेशा एक चीज याद रखना आप लोगों ने, अगर आप जगमोहन बलोखड़ा की बुक को फॉलो करते हैं तो वंडरलैंड, इसमें लिखा गया है कि सांच दर्रा और इसके अलावा कुगटी दर्रा। देखो मैं यहाँ पे चेंज नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे सांच दर्रा और दराटी दर्रा है तो सांच और दराटी को साथ में मत लेना। यहाँ पे बोला गया है सांच और कुगटी दर्रा जो स्थित है वो जगमोहन बलोखड़ा सर की बुक में लाहौल और भरमौर में बताए गए हैं। अगर आप लोग मियाँ गोवर्धन सिंह की बुक पढ़ेंगे तो आप लोगों ने याद रखना है इनको चंबा पांगी में बताया है। ठीक है, तो ये भी स्टेटमेंट आपके ध्यान में रहनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट चीज है। तो जो ऑप्शन आप लोगों को दिखेगा उसके अकॉर्डिंग ही जाना। आगे अगर हम बात करें शी जोत जिसकी ऊंचाई है 4530 और रांगची गल्लू इसकी है 4540 मीटर, दर्रे किस जिले में स्थित है? तो ये हमारे कुल्लू में स्थित है। राइट आंसर आप लोगों का कुल्लू के साथ जाएगा। कालीछो दर्रा 4729, कुगटी दर्रा 4961 मीटर तथा शिप्तिंग दर्रा 4980 मीटर कहाँ पे स्थित है, कौन से जिले में आप लोगों के स्थित है? तो हमें पता है कालीछो, कुगटी और छिप्तिंग जो आप लोगों का दर्रा है ये हमारे लाहौल और भरमौर में स्थित है। कहाँ स्थित है? लाहौल और भरमौर में स्थित है। तो इसमें भी आप लोगों ने क्या ध्यान रखना है, यहाँ पे बात की जा रही है कुगटी दर्रे की। कुगटी दर्रे को मियाँ गोवर्धन सिंह सर और चमनलाल गुप्त सिंह जी ने चंबा और पांगी में बताया है।
और कुगती दर्रे की स्थिति जगमोहन बलोखड़ा सर की बुक के अकॉर्डिंग लाहौल और भरमौर में है। तो प्लीज अपने ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप लोगों ने ध्यान रखना है कि वहां पे ऑप्शन क्या-क्या दे रखे हैं। ये मत सोचना कि अगर वहां पे लाहौल भरमौर नहीं दे रखा है तो चंबा पांगी जरूर दे रखा होगा, अगर चंबा पांगी नहीं होगा तो लाहौल भरमौर होगा। इस चीज से आपको इस चीज का आइडिया मिल जाएगा कि कौन से बुक से कौन सा क्वेश्चन उठाया गया है। ठीक है, तो हिमाचल के दर्रों के बारे में हमें कथन बताना है कि जो कि गलत है हमारा। ठीक है, पहला है कुडी कुकड़ी 4640 कुल्लू और कांगड़ा में स्थित है। तो ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे कौन सा जो कथन है वो बिल्कुल आप लोगों का गलत है। तो कुड्डी कुकड़ी तो कुल्लू कांगड़ा में स्थित है और इसकी हाइट भी ठीक है। तमशार दर्रा 4572 कांगड़ा भड़ा भगाल जो कि धौलाधार श्रृंखला में स्थित है वहां पे स्थित है, राइट आंसर है। तेंतु की जोत 5000 मीटर तथा सारा उमगा दर्रा 5010 मीटर कुल्लू स्थिति कुल्लू में स्थित है। तो ये भी कुल्लू और स्पीति में स्थित है, ये बात बिल्कुल सही है। आगे अगर हम बात करें गैरू जोत की, गैरू जोत की जो ऊंचाई है वो 4660 है। क्या ये चंबा में स्थित है? चंबा में नहीं है, ये कांगड़ा में स्थित है। राइट आंसर आप लोगों का डी जाएगा, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ठीक है, तो इनको आप लोगों ने ध्यान रखना है, ये राइट आंसर आप लोगों के होंगे। तो ये आज हमारे कुछ एक क्वेश्चन थे, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप लोगों के आंसर होने चाहिए और मैंने आप लोगों को बता दिया कहाँ कहाँ किस क्वेश्चन को ध्यान रखना है, वो आपके सामने होगा। कल की क्लास में मिलेंगे आप लोगों के साथ और कल मैं आप लोगों को मैथ के डेमो भी दूंगा। और जितने भी कोर्सेज मैंने आप लोगों को बताए हैं, कोर्सेज ध्यान रखना आप लोगों ने कौन कौन से हम जो स्टार्ट कर रहे हैं वो कोर्सेज हैं हमारे TGT, JBT Comission और इनके जो TET होते हैं और सब इंस्पेक्टर, panchayat Secretary और पटवारी, इसके मैं बैच स्टार्ट कर रहा हूं। आप प्लीज़ मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करना, मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल दे दूंगा। Thank you so much.